बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बालराम कथा का पाठ अवधपुरी में राम। अवध अर्थात अयोध्या, सरयू नदी के किनारे बसा एक बहुत सुंदर नगर था। उस नगर की हर इमारत सुंदर एवं देखने योग्य थी। नगर की सड़कें चौड़ी थी, बाग बगीचे हरे भरे तथा चारों तरफ़ खेतों में हरियाली नज़र आती थी। जल से भरे सरोवर, हवा में लहराती फ़सलें देखने में बहुत सुंदर लगती थी। चारों तरफ़ संपन्नता दिखती थी। सभी लोग सुखी और प्रसन्न थे। पूरा नगर अद्भुत था। राजा दशरथ वहाँ के राजा थे। वे कुशल योद्धा और न्यायप्रिय शासक थे। अयोध्या कौशल राज्य की राजधानी थी। दशरथ के राज्य में सभी खुश थे, किंतु राजा के मन में एक दुख था, उनको कोई संतान नहीं थी। उनकी तीन रानियाँ थीं, कौशल्या, सुमित्रा और कैकई। कोई संतान न होने के कारण राजा दशरथ भी काफ़ी चिंतित रहते थे। महाराजा दशरथ ने वशिष्ठ मुनि से अपनी चिंता का कारण बताया। उन्होंने राजा दशरथ को पुत्रेष्टि यज्ञ करने की सलाह दी, जिसके करने से उनको पुत्र की प्राप्ति हो जाती। ऋष्यशृंग की देखरेख में पूरी तैयारी के साथ सरयू नदी के किनारे यज्ञ संपन्न किया गया। इस यज्ञ में अनेक राजा आमंत्रित थे। यज्ञ पूरा होने पर अग्निदेव ने महाराज दशरथ को आशीर्वाद दिया। कुछ समय बाद तीनों रानियाँ पुत्रवती हुई। चैत्र माह की नवमी के दिन कौशल्या ने राम को जन्म दिया, सुमित्रा ने लक्ष्मण और शत्रुघ्न को तथा कैकई ने भरत को जन्म दिया। राजमहल में खुशियाँ छा गई, पूरे नगर में बधाइयाँ बजने लगी। चारों राजकुमार बहुत सुंदर थे। वे धीरे धीरे बड़े होने लगे। चारों भाइयों में आपस में काफ़ी प्रेम था। तीनों छोटे भाई अपने बड़े भाई राम की आज्ञा मानते थे। बड़े होने पर राजकुमारों को शिक्षा दीक्षा के लिए गुरु के पास भेजा गया। बहुत जल्द ही वे सभी विद्याओं में पारंगत हो गए। राजा दशरथ को राम सबसे अधिक प्रिय थे।
विश्वामित्र कभी स्वयं राजा थे, किंतु अपना राजपाट छोड़कर संन्यास ग्रहण करके जंगल में आश्रम बनाकर रहते थे। उनके आश्रम का नाम था सिद्धाश्रम। एक दिन वे राजमहल में पधारे। महल में उनका सत्कार किया गया। उन्होंने राजा दशरथ से कहा कि सिद्धि के लिए मैं एक यज्ञ कर रहा हूँ। दो राक्षस उसमें बाधा डाल रहे हैं। आप अपने बड़े पुत्र राम को मेरे साथ जाने दें ताकि यज्ञ पूरा हो सके। यह सुनकर राजा दशरथ चिंता में पड़ गए और बेहोश होकर गिर पड़े। विश्वामित्र राजा के मन की बात जानकर क्रोधित हो गए। राजा दशरथ ने कहा, आप चाहें तो मेरी सारी सेना ले जाएँ। मैं खुद आपके साथ चलकर राक्षसों से युद्ध करूँगा, परंतु मैं राम को नहीं जाने दूँगा। मैं उससे बहुत प्रेम करता हूँ। महर्षि क्रोध में बोले कि अगर आप राम को मेरे साथ नहीं जाने देंगे तो मैं खाली हाथ लौट जाऊँगा। राजा दशरथ यही कहते रहे कि मैं राम के बिना नहीं रह सकता। राम को छोड़कर चाहे जो मांग लें, वह अभी बहुत छोटा है। वह भला मायावी राक्षसों से कैसे लड़ पाएगा। बात बिगड़ती देखकर मुनि वशिष्ठ आगे आए और राजा दशरथ को समझाया कि आप राम की चिंता न करें। आपने वचन दिया है, आपको वह अपना वचन पूरा करना चाहिए। महर्षि विश्वामित्र सिद्ध पुरुष हैं, उन्हें अनेक गुप्त विद्याओं की जानकारी है। राम उनसे अनेक नई विद्याएँ सीख सकेंगे। आप राम को उन्हें सौंप दें। राजा दशरथ ने वशिष्ठ मुनि की बात स्वीकार कर ली, लेकिन वे राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे। उन्होंने विश्वामित्र से आग्रह किया कि आप राम के साथ लक्ष्मण को भी अपने साथ ले जाएँ। राम और लक्ष्मण को दरबार में बुलाया गया। राजा दशरथ ने उन्हें विश्वामित्र के साथ जाने का निर्णय सुनाया। दोनों भाइयों ने खुशी खुशी निर्णय स्वीकार किया। शंख ध्वनि हुई, नगाड़े बजे। राजा दशरथ ने भावुक होकर दोनों पुत्रों का मस्तक चूमकर विश्वामित्र को सौंप दिया। दोनों राजकुमार अपनी पीठ पर तुनीर बांधे, कमर में तलवार लटकाए, भयानक जंगलों की ओर विश्वामित्र के साथ चल पड़े। विश्वामित्र आगे थे, राम उनके पीछे, लक्ष्मण राम से दो कदम पीछे चल रहे थे। धन्यवाद।